हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बढ़िया। तो बेटा आज हम लोग बात करेंगे क्लास टेंथ के लाइट चैप्टर के बारे में। ठीक है बेटा, क्लास टेंथ में फिजिक्स में एक चैप्टर है जिसका नाम है लाइट, और इसका समझ लीजिए कि इसका जो महत्व बेटा क्लास टेंथ के फिजिक्स में वो है पूरा का पूरा फिफ्टी परसेंट। यानी कि अगर टोटल सिक्स चैप्टर क्लास टेंथ में है तो तीन चैप्टर लाइट के हैं और बाकी तीन चैप्टर अदर्स हैं, जिसमें एक इलेक्ट्रिसिटी, एक मैग्नेटिज्म और एक और सोर्स ऑफ एनर्जी आ जाती है। ठीक है, तो इधर देखें थोड़ा सा, अगर हम लोग लाइट की इम्पोर्टेंस, इसकी वरीयता देखें क्लास टेंथ के सिलेबस में तो बहुत ज़्यादा है बेटा। ठीक है, तो उसी को हम लोग मद्देनज़र रखते हुए आज हमने आपके लिए लाए हैं क्लास टेंथ फिजिक्स का चैप्टर लाइट, और हमने इसके हर एक पार्ट को बिल्कुल एक एक लाइन बाय लाइन कवर करते हुए कोई भी टॉपिक छूटे नहीं और ऐसा ना हो कि जो आपको समझ में ना आए। तो बेटा हर एक पॉइंट को कवर करते हुए हम लोग आगे बढ़ेंगे। ठीक है, तो बेटा ये जो ये जो लाइट है पूरा इस, इसको तो आपके क्लास टेंथ में सिक्स थ्री चैप्टर्स में डिवाइड किया गया है, जिसमें एक है रिफ्लेक्शन, एक है रिफ्रैक्शन और एक है आपका eye and the colourful world, ये वाला कर दिया गया है। लेकिन हम लोग इसको किसी और तरीके से, थोड़ा सा और तरीके से मैं इसको डिस्ट्रीब्यूट करूँगा, इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करूँगा, और उस हिसाब से आपके सामने हम लोग एपिसोड्स लाएंगे और उस हर एक एपिसोड में आप देख सकते हैं कि मज़ा आ जाएगा। ठीक है, तो हम लोग स्टार्ट करते हैं अभी। ठीक है, चलिए, तो सबसे पहले बात करें अगर हम लोग लाइट की, तो जब भी लाइट शब्द आता है या कोई भी क्वेश्चन आता है कि ये क्या है, वो क्या है, फला क्या है, तो सबसे पहले सवाल ये बनता है कि वो है क्या, यानी कि उसके ऊपर क्वेश्चन मार्क लग जाता है बेटा कि वो है क्या। तो क्वेश्चन मार्क का हमारे पास आंसर क्या है, तो जैसे बोला लाइट, लाइट बोल दिया तो लाइट इज़ व्हाट, तो हम लोग बोलते हैं light is a form of energy, बस ख़त्म। यानी light is a form of energy, ये कह सकते हैं ना कि जो रोशनी है, यानी जो आपकी लाइट है वो ऊर्जा का फॉर्म है, यानी ऊर्जा का सोर्स है एक तरह का। तो अभी कहेंगे कि सर केवल इतना कहने से काम चल जाएगा क्या, तो मैं कहूँ बेटा कि ये इतना भी सेटिस्फैक्ट्री नहीं कह सकते, लेकिन अगर आप चैप्टर की स्टार्टिंग कर रहे हैं, न्यूली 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 स्टार्टिंग कर रहे हैं आप, तो तब आप बोलें कि light is a form of energy, तो वहाँ पे बहुत सेटिस्फैक्ट्री आंसर ये कहलाएगा। लेकिन जब आप उसको पढ़ चुके हैं और दोबारा से क्वेश्चन पूछा जाए और आप भी फिर भी आप यही आंसर देते हैं, तो ये सेटिस्फैक्ट्री आंसर नहीं होगा। तो सेटिस्फैक्ट्री होगा क्या? तो जस्ट सपोज कि मान के चलिए कि आपसे क्वेश्चन पूछा गया व्हाट इज़ लाइट, तो क्या बताएंगे आप? Light is a form of energy which is which is used और which enables us to see object. यानी कि या तो हम उसका प्रयोग करते हैं या हमें वो कुछ परमिशन देते हैं जिससे हम किसी भी ऑब्जेक्ट को क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं। ठीक है बेटा, तो इसी चीज़ का मैंने इसी सब चीज़ों को बिल्कुल इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को यहाँ पे बिल्कुल डायग्राम की तरह, जैसे कहते हैं बेटा तीर तलवार वाले डायग्राम की तरह मैंने आपको यहाँ पे मेंशन कर दिया है और इससे अधिक कुछ है नहीं। अगर हम इंट्रोडक्टरी चैप्टर की चर्चा करें तो लाइट के सबसे स्टार्टिंग में इसके अलावा आपकी क्लास में कुछ नहीं है। आपने अगर इसको पढ़ लिया बात खत्म, लाइट खत्म, कोई कहीं से भी क्वेश्चन पूछो एकदम फटाक से आंसर। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करें बेटा लाइट की, तो light is a form of energy. Light एक एनर्जी की फॉर्म है यानी सोर्स है, which enables us to see object, यानी जो हमें ऑब्जेक्ट को देखने में क्या करता है, मदद करता है, तो इसको कहते हैं लाइट। ठीक, अब जब जब इनेबल्स की बात आती है, यानी जब हमें मदद करता है देखने का, तो भाई आखिर हम देखते कैसे हैं, आखिर तरीका क्या है हमें देखने का? तो बेटे हम इसका आंसर शॉर्ट्स में भी एक बता के देख चुके हैं कि शॉर्ट्स में कैसे, मतलब कि कैसे हम ऑब्जेक्ट को देखते हैं, आप वहाँ पर भी जाके देख सकते हैं। लेकिन मैं अभी फिर से बताऊंगा वही चीज़ कि लाइट, लाइट से या हम किसी ऑब्जेक्ट को तब देख पाते हैं, भाई अंधेरे में तो हमें नहीं दिखता है। क्यों नहीं दिखता है? क्योंकि एक बात है कि जो भी ऑब्जेक्ट हैं जिनको हम देख पाते हैं उनके अंदर से लाइट निकलती है। क्या निकलती है बेटा? लाइट निकलती है। तो अगर कोई भी ऑब्जेक्ट जिसके अंदर से लाइट निकल रही है हम उसे देख पाते हैं। तो सबसे बड़ा सवाल यहाँ पे ये बनता है बेटा कि आखिर सर हर एक ऑब्जेक्ट से लाइट निकलती है, तो वहीं पे मेन मैटर आता है कि नहीं बेटा, इस हिसाब से ऑब्जेक्ट को लाइट के निकलने के हिसाब से दो पार्ट में क्लासिफाई करा गया है। पहला पार्ट ल्यूमिनस और दूसरा पार्ट नॉन ल्यूमिनस। अब ये भी क्या सीन है, ल्यूमिनस और नॉन ल्यूमिनस? वैसे तो इसे आप पिछली क्लासेस में पढ़ चुके हो, लेकिन इस क्लासेस के लिए क्या है स्पेशल जो हमने जानना चाहिए, सोचो, जस्ट थिंक। ठीक है, तो अभी हम लोग बात करें ल्यूमिनस की, तो luminous object बेटा वो ऑब्जेक्ट होते हैं जिनके अंदर से लाइट खुद की निकलती है, यानी खुद की रोशनी होती है। वो ऐसा नहीं होता है कि किसी से उधार मांग के लाए हैं, बस जो भी होती है उनके मेहनत और बलबूते पे होती है। जैसे एग्जाम्पल ले लो सन, भाई सन की जो लाइट खुद की है ना, वो किसी से लेता है क्या? नहीं लेता है। स्टार्स, स्टार्स की लाइट खुद की है। ये आपके घरों में जो ट्यूबलाइट होते हैं उनकी लाइट खुद की है। आपके घर में एलईडी, एलईडीज़ होंगे उनकी लाइट खुद की है। तो <clears throat> टॉर्च भी होगी, हाँ ठीक है समझ गया मैं, <clears throat> टॉर्च भी होगी, उनकी लाइट भी खुद की ही है। <clears throat> सॉरी, तो इनकी सबकी लाइट खुद की है, तो इसलिए इनको कहते हैं बेटा luminous object. तो नॉन लुमिनस किसको कहते हैं, ये भी दिमाग में सवाल बनेगा। तो नॉन luminous object वो होते हैं जो कि खुद की लाइट नहीं होती है, वो किसी और की लाइट को अपने अंदर से, अपने सरफेस से क्या करते हैं, पास करवा देते हैं। जैसे जैसे एग्जाम्पल ले लो मून। भाई मून की खुद की लाइट है? नहीं है, आपने मालूम है कि मून की खुद की लाइट नहीं है, तो आखिर उसकी लाइट आती कहाँ से है? तो वो क्या करता है बेटा, सन की लाइट को ऑब्जर्व करता है और फिर नाइट टाइम में जब सन अवेलेबल नहीं होता है तो उस समय मून क्या करता है, ग्लो करता है। तो ये जो सीन है, ये जो मून है, ये क्या कर रहा है, ये इसमें खुद की लाइट तो है नहीं, यानी कि नॉन लुमिनस है, ये किसी और की लाइट को अपने अंदर से क्या कर रहा है, रिफ्लेक्ट करवा रहा है, जिसे हम देख पा रहे हैं। तो भाई देखने के लिए हमें क्या चाहिए, देखने के लिए बहुत आवश्यक है कि हमें ये होना चाहिए कि वो ऑब्जेक्ट लुमिनस या नॉन लुमिनस हो। अगर इन दोनों के अलावा वो ऑब्जेक्ट में से लाइट नहीं निकल रही है, इसका मतलब वो ऑब्जेक्ट हमें नहीं दिखेगा, ये गारंटी है, लिख के लीजिए, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पे अगर आप एक अंधेरे रूम में जाओ, अंधेरे कमरे में जिसमें कहीं से भी रोशनी नहीं आ रही है, तो आपको उसमें कुछ नहीं दिखेगा। अब आप क्या कहोगे, यार इसमें तो अंधेरा है, क्यों दिखेगा हमें? लेकिन इसके पीछे बेटा साइंस है, इसके पीछे फिजिक्स है। क्या है फिजिक्स इसके पीछे? तो इसके पीछे ना कि जितने भी ऑब्जेक्ट आपके रूम में रखे हुए हैं, बहुत सारे ऑब्जेक्ट होंगे, शायद हो भी सकते हैं आप ही के रूम में, तो उन सारे ऑब्जेक्ट से लाइट निकल के तो भाई निकल के कब आएगी, जब वो ल्यूमिनस होंगे। अब ल्यूमिनस नहीं हुए तो किसी और की लाइट को टकरा के वापस भिजवाएंगे, यानी कि रिफ्लेक्शन करवाएंगे। तो जब उस रूम में लाइट ही नहीं रहेगी, लाइट जाएगी नहीं कहीं से, तो रिफ्लेक्शन होगा, टकरा के आएंगे नहीं आएंगे। और जब नहीं आएंगे तो हमें कोई भी ऑब्जेक्ट दिखाई नहीं देगा। तो एक बात बेटा हमेशा दिमाग में आप सोच लो कि किसी भी अगर ऑब्जेक्ट को देखना है तो इसका मतलब दो कंडीशन बनती है। पहला, या तो उसके अंदर से लाइट निकल रही हो खुद की, दूसरा या तो वो किसी और की लाइट को अपने बॉडी से टकरा के तुम्हारे तरफ क्या कर रहा हो, भेज रहा हो। इन्हीं दो कंडीशंस में हम क्या कर सकते हैं बेटा, हम किसी भी ऑब्जेक्ट को देख सकते हैं। ये सीन आता है भाई, ऑब्जेक्ट को देख सकते हैं, तो वहीं से बेटा ये लुमिनस और नॉन लुमिनस कॉन्सेप्ट आता है। तो ऑब्जेक्ट को देखना और ना देखना की डिपेंडेंसी क्या होती है, तो उससे मतलब नहीं है कि वो ऑब्जेक्ट कितना बड़ा है कितना छोटा है, मतलब ये है कि हर एक ऑब्जेक्ट जिसे हम देख सकते हैं उस पे से लाइट जाती है, टकराती है और फिर वापस आती है। तो ये लाइट के जाके टकरा के वापस आने के ही कॉन्सेप्ट को क्या कहते हैं बेटा, इसको कहते हैं रिफ्लेक्शन। क्या कहते हैं इसको, रिफ्लेक्शन। अगर हम लोग थोड़ा सा शुद्ध हिंदी में बात करें, क्योंकि मुझे पता है इसके बारे में हिंदी में, इसको कहते हैं प्रतिबिंब। क्या कहते हैं बेटा, इसको प्रतिबिंब कहते हैं। यानी रिफ्लेक्शन जो है, जो किसी भी ऑब्जेक्ट से जाके लाइट गई, टकराई और वापस आई, तो ये जो कंडीशन है जाने का और वापस आने का, तो आती भाई मान लो कि हमने इस रूम में क्या कर दिया, अभी गौर करो बेटा, ठीक है। अभी अगर मैं इस सारे लाइट्स इसमें बंद कर दूं तो क्या आपको ये बोर्ड दिखेगा? नहीं दिखेगा। क्यों नहीं दिखेगा भाई? क्योंकि लाइट क्या कर रहा है, लाइट यहाँ से ट्यूबलाइट से रोशनी आई, आके इस बोर्ड पे पड़ी, बोर्ड से टकरा के आपके यहाँ गई आपके आंखों में। तो ये जो आपकी आंखों में जा रही है ये क्या है? ये रिफ्लेक्टेड लाइट है कि नहीं? भाई बोर्ड की खुद की लाइट तो है नहीं, ये क्या कर रहा है, दूसरे लाइट को क्या कर रहा है बेटा, रिफ्लेक्ट करवा रहा है। तो ये सीन है बेटा, किस कंडीशन की बात करें तो कि light is a form of energy which enables us to see object, समझ गए। तो नेक्स्ट बात करेंगे बेटा ऑब्जेक्ट, तो हमने इसमें भी चर्चा कर लिए, ल्यूमिनस और नॉन ल्यूमिनस, एग्जाम्पल्स भी देख लिया हमने। ल्यूमिनस के एग्जाम्पल क्या है बेटा बताओ? सन, समझ गए हम, जान रहे हो आप, ठीक है। और नॉन ल्यूमिनस का मून, सबसे कॉमन एग्जाम्पल यही है, इसके अलावा भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स आप ले सकते हो। भाई नॉन ल्यूमिनस के <clears throat> जितने भी ऑब्जेक्ट हैं यहाँ पे धरती पे सारे सारे नॉन ल्यूमिनस है। क्यों? क्योंकि वो किसी और के लाइट अपने से क्या करते हैं बेटा, टकरा के भिजवाते हैं, ठीक है। उनकी खुद की लाइट नहीं होती, जैसे चेयर, टेबल, कुर्सी, मेज, कापी, किताब, बोर्ड, बैनर, पोस्टर, ये सब जितने भी होते हैं इनके इनके खुद की लाइट तो होती नहीं है ना कि उनके अंदर बत्ती लगा होता है कि बत्ती सेट किया दिया ने भुक भुक कर रहा है बत्ती, नहीं, बत्ती से कोई मतलब नहीं है। हम उसे देख तभी पा रहे हैं बेटा जब जाके रिफ्लेक्शन हो रहा है। बिना रिफ्लेक्शन के हम चीज़ें देख नहीं सकते हैं। ये बात हमेशा दिमाग में रखना कि हम बिना रिफ्लेक्शन के कोई भी ऑब्जेक्ट को नहीं देख सकते। तो अगर सोचो कि बेटा कि अगर हमको कोई भी ऑब्जेक्ट नहीं दिख रहा है जबकि वहाँ पर मौजूद है, तो कंडीशन एक ही है कि उसके उसके ऊपर रिफ्लेक्शन नहीं हो रहा है। अगर रिफ्लेक्शन होता, गौर करो, अगर रिफ्लेक्शन होता तो हमें वो दिखता। आप इसके ऊपर फोकस कर सकते हो, जाके एक रूम में जाओ, बंद कमरे में, बंद कमरा बंद कर लो, ठीक है, और फिर देखो क्या दिख रहा है, नहीं दिखेगा। वहीं हल्का सा रोशनी एक तरफ से कोने से आए तो सब कुछ दिखने लगेगा जहाँ तक वो रोशनी जाएगी। तो ये जो रिफ्लेक्शन का सीन है बेटा, ये हमें देखने में बहुत बड़ा मदद करता है, ओके। तो ये था बेटा हमारा एनर्जी वाला कॉन्सेप्ट, और ये हमारा बेटा ये जो टोटल था हमारा एनर्जी और लाइट के बारे में, ये हो गया कंप्लीट। तो इस वाले पार्ट में हमारे हमको यही जानना है बेटा, ठीक है। फिर उसके बाद हमको क्या जानना है, हमको जानना है फिर बेटा नेचर के बारे में, यानी जो लाइट का नेचर कैसा होता है भाई, उसको भी जानना आवश्यक है। अभी तो हमने जाना लाइट के introduction को, भाई इंट्रोडक्टरी था, अब हमको लाइट के नेचर के बारे में जानना है कि भाई नेचर उसका कैसा होता है। तो चर्चा करो अगर हम लोग, तो भाई नेचर लाइट के दो ही तरह के होते हैं। कितने तरह के? दो ही तरह के। कैसे? तो जस्ट सपोज कि मान के चलो कि कौन कौन से हैं, एक है particle nature और एक है wave nature. तो आखिर ये particle nature का मतलब क्या होता है? तो एक बहुत ही महान विद्वान अनंतमान साइंटिस्ट होंगे जिनका नाम आप जानते होंगे बेटा, नाम है उनका सर आइजैक न्यूटन। न्यूटन ने कहा था कि जो लाइट होता है वो पार्टिकल के फॉर्म में चलता है, यानी कि जो लाइट होती है ना बेटा, ये जो रोशनी होती है, जो सन से रोशनी होती है, वो किस फॉर्म में चलती है? पार्टिकल के फॉर्म में चलती है। पार्टिकल में समझ रहे हो? पार्टिकल का मतलब कि जैसे धूल है, धूल आपने वो एकदम सूखा हुआ धूल है, उसको ऐसे भौक से मार दिया, किसी मुंह पे नहीं मारना, ठीक है, ऐसे मार दिया हवा में तो उसके धूल के कण ऐसे ऐसे हवा में जाने लगेंगे ना, यानी कि न्यूटन का भी कहना था कि जो लाइट है उसके भी कण होते हैं, छोटे-छोटे कण होते हैं जिनको कर्पस्कल्स कहते हैं। उस पर ज़्यादा फोकस नहीं करना बेटा, ठीक है, उनके नाम पे नहीं फोकस करो, पर कहते हैं उनको कर्पस्कल्स, ठीक है। तो होता क्या है, न्यूटन ने कहा कि light has a particle nature, माने लाइट की जो क्वालिटी है वो किस नेचर में है, वो particle nature में है। वो एक जगह से दूसरी जगह जब भी चलती है तो उसके अंदर कुछ कण क्या करते रहते हैं, मूव करते रहते हैं एक जगह से दूसरी जगह। और ये बात न्यूटन ने अपने उस समय में कही जिस समय उनका तूती पूरी दुनिया में बोलता था। मैंने कुछ बोले, न्यूटन ने आज सांस लिया और न्यूटन ने सांस लिया, नहीं यार ऐसा भी नहीं था, मतलब था भाई उनका रुआब था उस टाइम में, उन्हीं का समय था, तो भाई रुआब तो रहेगा ही रहेगा। मतलब कुछ भी कह दे भाई रूल, कुछ भी कह दे नियम कानून, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी, नहीं बायोलॉजी नहीं था वैसे, खाली फिजिक्स था। हाँ तो भावना में बह गए हम लोग बेटा, ठीक है, कोई नहीं। तो हम लोग चर्चा करते हैं उस पर कि <clears throat> क्या था मतलब मैटर, हम लोग कहाँ पे थे। तो अभी हम लोग बात करेंगे पार्टिकल पे। तो न्यूटन ने क्या कहा था बेटा, न्यूटन ने कहा था कि light has a particle nature, यानी जो रोशनी होती है वो particle nature में होती है, यानी कि जब भी रोशनी ऐसे ऐसे मूव करेगी तो उसके अंदर छोटे छोटे कण होंगे, छोटे छोटे कण होंगे, और वो क्या करेंगे, एक जगह से दूसरी जगह क्या करते रहेंगे, मूव करते रहेंगे। और न्यूटन ने ये बात कही लाइट को लेके, बहुत ही स्पेशली ये बात कर दी। और भाई जानते हो ना कि साइंस में साइंस में अगर हम लोग चर्चा करें तो सबसे इम्पोर्टेंट क्या है, सबसे इम्पोर्टेंट काम ये है कि हम खाली कहते नहीं है साइंस में, साइंस में हमको कुछ भी कह के बेटा प्रूव करना पड़ता है हम लोग को, ठीक है। अगर हम कुछ बात कह दें और प्रूफ ना करें तो हमारे कहना ना कहना सब एक बराबर है, ठीक है। भले ही बाद में चल के वो गलत सलत हो जाए वो अलग बात है, लेकिन अगर हम आज कहेंगे कि सन वेस्ट से निकलता है तो भाई हमें प्रूफ देना पड़ेगा कि सन वेस्ट से निकलता है। अगर मैं प्रूफ ना दूँ तो क्या मतलब है, कोई मतलब नहीं है, उस, उस नियम को माना नहीं जाएगा। अगर मैं कह दूं बाबू कि सन वेस्ट से निकलता है और मैंने उसका प्रूफ दे दिया, पूरी दुनिया मानेगी भले वो ईस्ट से निकले, ठीक है। तो ये सीन है, मतलब हमारे जो साइंस साइंटिफिक थ्योरीज है ना, वो सब एक्सप्लेनेशंस एंड एक्सपेरिमेंट्स पे परफॉर्म होती हैं, यानी एक आपको प्रैक्टिकल देना पड़ता है जिससे वो डिसाइड हो पाती है कि हाँ भाई ये सही है, ठीक है, या तो फिर कोई और बंदा हो जो उसे गलत साबित कर सकते हैं। तो ये ये यही कंडीशंस उसके अंदर होता है। ओके, अभी क्या है बेटा कि particle nature की बात करें हम लोग तो लाइट के भाई particle nature है, तो भाई न्यूटन ने particle nature तो बता दिया, तो बेसिस क्या दिया बताने का, माना कि आखिर बता तो दिया कि लाइट है जब particle nature, लेकिन उन्होंने कुछ ना कुछ तो ऐसा कहा होगा ना कि जिससे हम माने कि भाई लाइट के particle nature होते हैं। भाई कैसे मान लेंगे, कोई वो एरो गैरो नत्थु गैरो उठता हुआ चलेगा कहेगा लाइट जब particle nature, मान लेंगे क्या? तू समझे हो क्या हम लोग को, फ्लावर समझे हो क्या? फ्लावर नहीं है हम लोग, ठीक है, फायर हैं, फिजिसिस्ट हैं, ये वाले सीन है, अंदर मन में उबल जाता है बेटा, ठीक है। तो <clears throat> अभी क्या है कि particle nature के बारे में न्यूटन ने तीन एक्सपेरिमेंट किए थे, तीन उन्होंने एक्सप्लेनेशन दिए थे प्लस एक्सपेरिमेंट में करके दिखाए थे, जिसकी चर्चा हम अभी करेंगे। तो पहला था रिफ्लेक्शन, दूसरा है रिफ्रैक्शन और तीसरा है कास्टिंग शैडो। रिफ्लेक्शन मतलब समझते हो बेटा, बता देता हूँ मैं, एक एक चर्चा भी कर लेते हैं हम लोग। एक ठे मिरर लो, plane mirror, उसके ऊपर सनलाइट आएगी टकरा के और उसका जो रिफ्लेक्शन होगा वो मान लो दीवार पे ऐसे ऐसे रोशनी के फॉर्म में पड़ जाएगा, तो इसको कहते हैं बेटा रिफ्लेक्शन। रिफ्लेक्शन का मतलब क्या होता है? रिफ्लेक्शन मतलब होता है ना बेटा, पानी में एक सिक्का, एक बाल्टी लो, बाल्टी में पूरा भर के पानी डाल दो, उसमें एक सिक्का डाल दो, सिक्का नीचे चला गया, सिक्का तुमको जानते हो कहाँ दिखेगा? वो एक्चुअल डेप्थ से ऊपर दिखेगा। मतलब उसकी डेप्थ अगर दो मीटर है तो वो तुमको डेढ़ मीटर एक मीटर पर दिखेगा। क्यों दिखेगा? तो ये प्रॉपर्टी आपकी रिफ्रैक्शन की है। इसके ऊपर चर्चा करेंगे ना डिटेल्स में, ठीक है। अभी मैंने बस एग्जाम्पल दे रहा है कि भाई न्यूटन ने क्या किया था। उसके बाद है कास्टिंग शैडो। शैडो जैसे मैं तो यहाँ, मैंने यहाँ पे खड़ा हूँ ना बेटा, तो देखो पीछे एकदम ऐसे शैडो टाइप का पड़ रहा है ना, इसको कहते हैं कास्टिंग शैडो। और ये बात न्यूटन ने तीन पॉइंट को क्या कर दिया था, एक्सप्लेन कर दिया था कि भाई बेटा देखो तीन पॉइंट है, हम तीन पॉइंट से साबित कर सकते हैं कि भाई लाइट है जब particle nature. उन्होंने कह दिया भाई सारे लोग न्यूटन न्यूटन करके एकदम गजब कर दिए एकदम। और पूरा उनके जो समर्थक थे, गजब है भाई न्यूटन तो न्यूटन है, एक्सपेरिमेंटल का बादशाह है, एकदम नियम एंड कानून का बादशाह है। दूसरे बच्चे जो उनके में दिमाग का था लेकिन नहीं भाई न्यूटन ने भाई मेहनत करा है, भाई मेहनत करा है, जो भी मेहनत करेगा उसे फल तो मिलेगा ही मिलेगा, इसमें दो राय तो है नहीं, ठीक है। मेहनत का फल हमेशा मीठा होता है, ठीक है, लेकिन सब्र का फल हमेशा कड़वा होता है बेटा, ठीक है, क्योंकि सब्र सब्र करते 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 दिमाग का दही बड़ा और दही बड़ा का मसाला बड़ा बन जाता है। चलो कोई नहीं, दोनों पेशेंस भी बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, ठीक है। जीवन में पेशेंस बहुत ज़रूरी है। अगर पेशेंस है और आपके पास कंटिन्यूटी है, देखिए दो चीज़ें हैं बेटा आपके सफलता होने के लिए। You, you, if you have to achieve your goal, achieve your aim, then you have two things to get through. कौन कौन सी? फर्स्ट is आपका पेशेंस uh, और सेकेंड is continuity, ठीक है बेटा। Patience and continuity, patience and continuity, continuity and patience, ये दो चीज़ें, यही दो चीज़ें बेटा आपको जीवन में आपके गोल को पार करवाएंगी। ये लिख के ले लो हमसे। जिस दिन आपने ये दो चीज़ें आ गई आपके अंदर, उस दिन आपको कोई एक कोई कंपटीशन ही नहीं है, आप हट के हो सबसे, सबसे हट के, सोसाइटी से हट के हो। और अगर आप सोसाइटी से हट के हो तो भी आप कुछ बढ़िया खतरनाक करके दिखाओगे, गारंटी मैं बताता हूँ, ठीक है। चलो तो हम लोग आगे बढ़े बेटा। हम लोग थे कि रिफ्लेक्शन हो गया, कास्टिंग साइड नहीं, न्यूटन की बातें हो गई। और जब न्यूटन ने बातें करी भाई सब मान गया, सारे साइंटिस्ट मान गए, सब कुछ मान गया कि हाँ भाई न्यूटन ने जो कह दिया वो पत्थर की लकीर है, कोई काट के नहीं दिखा दे, इसकी ऐसी की तैसी कर दिया जाएगा, ठीक है। तो जब ऐसा हुआ तो भाई न्यूटन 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 होने लगा। उसके बाद नेक्स्ट बात आई, जब नेचर तो ये भाई पार्टिकल ने बोल दिया, अरे न्यूटन ने बोल दिया भाई particle nature है, तो फिर एक और बंदा था, एक और साइंटिस्ट था जिसका नाम था बेटा हाइजेन, ठीक है, क्या नाम था? हाइजेन नाम था। अब इस बंदे ने क्या किया, सोचो क्या किया होगा। उन्होंने सुना, उन्होंने सुना भाई न्यूटन, न्यूटन, अरे हम तो यहाँ पे गधे हैं क्या पड़े हुए हैं लो झुटिया का, यहाँ पे फिजिक्स के नाम पे कलंक है क्या हम। तो तुरंत उन्होंने दिमाग लड़ाया और अपने तरफ से लाइट के ऊपर एक नया थीसिस निकाल दिया। और उन्होंने कहा जाके एक जगह पे, जैसे जहाँ पे साइंटिस्टों का मेला लगता है वहाँ पे, उन्होंने कहा देखो भाई light has a wave nature. भाई लाइट का नेचर कैसा होता है? wave nature का होता है। सारे लोग सब आ ये क्या हो, न्यूटन ने तो पार्टिकल बोला था, ये कैसे वेव बोल रहा है? तुरंत मारो मारो मारो, न्यूटन गंदा नहीं हो सकता, ये क्या मतलब है? तुरंत कहा ठहरो भाई ठहरो, अरे मतलब ठहरो, ठीक है। उन्होंने कहा रुक जाओ, थम जाओ, ठीक है। तो उन्होंने कहा क्या, उन्होंने कहा कि देखो मैं एक्सपेरिमेंटली तुमको दिखा सकता हूं कि light has a particle wave nature. क्या दे देना, light has a wave nature. कैसे दिखाया उन्होंने? तो उन्होंने तीन एक्सपेरिमेंट उन्होंने भी परफॉर्म कर दिए। लो तीन तीन का कोई रेला लगा है क्या, तीन तीन के फॉर्म में परफॉर्मेंस कर रहे हैं, ठीक है। तो उन्होंने भी तीन परफॉर्मेंस कर दिए। कौन कौन से? इंटरफेरेंस, पोलराइजेशन और डिफ्रैक्शन। अब कहोगे सर ये कौन से तीर तलवार है, बम बारूद के नाम है जो समझ में नहीं आ रहे हैं। तो बेटा पबजी नहीं है ये, ठीक है ना, पबजी है ना टिकटॉक है, ये ये है आपका फिजिक्स, और इन दोनों का बाप है वो, ठीक है, पबजी और टिकटॉक का बाप है ये फिजिक्स। चलो तो इंटरफेरेंस क्या है? इंटरफेरेंस है तो मान चलो कि बेटा यहाँ से तुम आए वेव के फॉर्म में चलते हो, ठीक है, एक पॉइंट पे, और वहां से एक और कोई आया वेव के फॉर्म में चलते हुए, दोनों लोग एक जगह मिले और मिलने के बाद तीसरा कोई बंदा आया, ठीक है। तो इसी को कहते हैं बेटा हम लोग क्या, इसी को कहते हैं हम लोग wave nature कंडीशन, इसी को कहते हैं इंटरफेरेंस। इंटरफेरेंस क्या होता है कि एक वेव कोई ऐसा आया एक्स, एक वेव कैसे ऐसे आया वाई, और दोनों आपस में कंबाइन हो गए और जुड़ के आगे निकल गए, एक्स वाई बन गया। तो इसको कहते हैं इंटरफेरेंस, और इन्होंने पहला प्रोसीजर प्रूव कर दिया। दूसरा था पोलराइजेशन। पोलराइजेशन क्या था? तो जैसे पहले बात करें ना कि लाइट के जो होते हैं ना, लाइट के लाइट जो होता है, जो भी लाइट होता है, जब भी मूव करता है तो वो 360 मूव करता है, हमेशा क्लियर है ना। मान चलो एक बत्ती गोल जला दो, जैसे सन, सन के एग्जाम्पल है सबसे बेस्ट। सन जब रोशनी निकालता है तो क्या कोई एक दिशा में रोशनी निकालता है क्या? नहीं, 360 निकालता है, चारों तरफ निकालता है, ऊपर नीचे चारों तरफ में 360 डिग्री निकालता है, ठीक है। तो यही चीज उन्होंने कहा कि भाई लाइट अगर 360 डिग्री के फॉर्म में मोशन करेगा, यानी कि मूव करेगा, तो भाई सारी की सारी एनर्जी तो चारों तरफ डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी, तो एक तरफ एनर्जी मिलेगा नहीं मिलेगा। तो उन्होंने क्या करा ना कि चारों तरफ की एनर्जी कट कर दी और कहा कि केवल हम सामने की एनर्जी की बात करेंगे। तो उन्होंने एक ऐसा डिवाइस बनाया, एक ऐसा डिवाइस जिसका नाम था पोलराइजर। क्या नाम था? पोलराइजर नाम था। उन्होंने एक डिवाइस बनाया और डिवाइस से रोशनी पास कराई, और जब रोशनी उसमें पास कराई ना, तो वो जैसे मान चलो उससे पहले अगर लाइट दस मीटर दूर जा रही थी, तो अब एक ही बार सौ सौ मीटर कवर करने लगी। अब लोग देख के हैरान, अरे भाई ये क्या हो गया, ये क्या सीन है, ये तो गजब हो गया, ठीक है। तो <clears throat> उसके बाद जब देख के हैरान हो गए, उन्होंने बताया देखिए भाई ये है आपका पोलराइजेशन, इसी को पोलराइजेशन कहते हैं। अब बेटा इसका प्रयोग हम लोग कहाँ करते हैं, सबसे कॉमन इसका प्रयोग हम लोग हेडलाइट्स में करते हैं। जैसे बड़ी बड़ी जो हैवीज हैवीज व्हीकल्स होती हैं उनके आगे हेडलाइट्स होते हैं ना, उसमें पोलराइजर का प्रयोग किया जाता है। क्योंकि क्योंकि भाई लाइट की रोशनी अगर जैसे मान लो ट्रक हो, अब ट्रक क्या करते हैं बेटा, कभी गौर करना, ट्रक जब रात को जब उसकी लाइट ऑन होती है ना तो वहाँ पे अजोर हो जाता है, लग दिन हो गया है वहाँ पे नीचे जमीन यहाँ पे, ठीक है। क्यों जाता है? क्योंकि वहाँ पे पोलराइजर वाले लाइट का प्रयोग करते हैं। आप पोलराइजर वाले का लाइट का क्या होता है, डिस्टेंस क्या होता है, दूर तक होता है, ठीक है। नॉर्मल लाइट जलाओगे तो यहीं तक रुक जाएगा, और पोलराइजर लगा के जलाओगे तो दूर तक जाएगा, दूर पूरा बड़ा एरिया कवर करेगा, ताकि कोई भी ऐसे गनहोनी ना हो जो होने चाहिए। तो इसलिए पोलराइजर का बेटा प्रयोग करते हैं। वैसे केवल व्हीकल्स में नहीं करते हैं, और भी जगह है जहाँ पे हमको तेज रोशनी चाहिए, माने एक दिशा में रोशनी चाहिए, हमको मल्टीपल डायरेक्शन नहीं चाहिए, एक डायरेक्शन में रोशनी चाहिए हमको, तो भी हम पोलराइजर का प्रयोग करते हैं। क्लियर? तो ये था बेटा पोलराइजेशन। तीसरा था हमारा डिफ्रैक्शन, यानी हमारा नहीं, हाइजेन का था, ठीक है बेटा। तो हाइजेन था डिफ्रैक्शन। उन्होंने क्या बोला कि बेटा देखो एक चीज गौर करो, ठीक है, हमने यहाँ पे हाथ रख दिया, गौर रख दिया, फिर भी हमको उसके पीछे का भाई शेडो पड़ रहा है, पड़ रहा है कि नहीं पड़ रहा है, फिर भी हमको पीछे का टाइप लिखा हुआ दिख रहा है। कैसे दिख रहा है भाई? नहीं दिखना चाहिए ना, क्योंकि जब जब यहाँ पे हमने लाइट की रोशनी को रोक दिया तो शेडो कैसे पड़ना चाहिए, नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि light according to particle nature light travel in straight line, और जब लाइट स्ट्रेट लाइन में चलेगी तो कोई रास्ते में अगर अवरोधक हो गया तो भाई पीछे रोशनी कैसे जाएगी, नहीं जाएगी, कॉमनली बात है। न्यूटन के सामने सब क्वेश्चन मार्क रख दिया हाइजन ने। तो हाइजन का एक और नियम आया, डिफ्रैक्शन का नियम, ठीक है। उन्होंने कहा कि देखो भाई डिफ्रैक्शन भी एक ऐसा तरीका है जिससे हम क्या कर सकते हैं कि भाई क्या कर सकते हैं, हम दिखा सकते हैं कि लाइट की नेचर कैसी है, wave nature की। एक और एग्जाम्पल देते बेटा इस पे डिफ्रैक्शन पे, जैसे ना, जैसे मान चलो सुबह के छः बज गए, तो भाई उस समय सनराइज तो होता नहीं है, सनराइज छः छः चालीस छः तीस से होता है, लेकिन फिर भी हमारे यहाँ रोशनी बनी होती है हमारे एटमॉस्फेयर को बताएं डॉन एंड डस्क, सुबह वाले और शाम वाले को मिला के बेटा क्या कहते हैं, डॉन एंड डस्क, ठीक है। तो ये इसका टाइम होता है जिसको बोलते हैं संझली बेला, और जैसे सुबह का जो बेला होता है, एक होता है संझली बेला, एक सुबह का बेला, यानी कि सनसेट होने के बाद जो रोशनी बचती है बेटा एटमॉस्फेयर में उसको बोलते हैं, उसी उसी में से बोलते हैं डॉन डस्क, और इधर भी डॉन डस्क, मतलब डॉन और डस्क दोनों मिला के होते हैं बेटा, ठीक है, सुबह और साँझ वाले। तो ये रोशनी आती कहाँ से भाई, जब सनराइज ही नहीं हुआ तो रोशनी कहीं से आती है क्या, कहीं से? तो ये बताता है कि सनलाइट के जाने के बाद भी, सनलाइट के जाने के बाद भी डिफ्रैक्शन के प्रोसीजर से हमारे एटमॉस्फेयर में लाइट मौजूद होती है। एक ये कंडीशन हो गया। चलो एक और ले लेते हैं। मान लो बेटा खिड़की उड़की बंद कर दिया हमने और एक छोटा सा दरवाजा, एक छोटी सी मतलब कि मुक्का खुला हुआ है हमारे घर में, तो मान चलो दोपहर का समय है ना, तो हमारे उस रूम में भी रोशनी रहेगी। भाई क्यों रहेगी?
एक छोटा सा मुँह का खुला है, कैसे रोशनी आ सकती है यहाँ तक हम देख सकते हैं। तो इसका सीन ये है डिफ्रैक्शन। डिफ्रैक्शन क्या कहता है बेटा, इसमें होता है ना कि अगर कोई ऑब्स्टिकल आ जाए तो उस ऑब्स्टिकल से टकरा के लाइट क्या हो जाती है, स्प्लिट हो जाती है, और स्प्लिट होके पूरे एरिया को क्या करने करने की कवर करती है, कवर करने की कोशिश करती है। तो ये सीन होता है बेटा हमारा डिफ्रैक्शन का। ओके, तो ये था बेटा हमारा नेचर, और नेचर हो गया क्लियर, ठीक है, नेचर समाप्त हो गया। वैसे समाप्त नहीं है, एक पॉइंट बचा हुआ है, हम उस पर भी चर्चा करेंगे। तो ये था बेटा particle nature, जिसको किसने दिया था, न्यूटन चच्चा ने दिया था, ठीक है। और ये है wave nature, जिसको हाइजेन चच्चा ने दिया था बेटा, ठीक है। तो particle nature और wave nature, हाइजेन और न्यूटन। तो जब ये दोनों लड़ रहे थे, इनके समर्थक, ये दोनों आपस में लड़ रहे थे, इनके समर्थक भी लड़ रहे थे, तभी क्वांटम नाम के एक इनके एक कॉमन फ्रेंड ने, जिन जो दोनों का फ्रेंड था, म्यूचुअल फ्रेंड, ठीक है, क्वांटम नाम का बंदा आया जिनका नाम था पूरा प्लाइंग क्वांटम। उन्होंने कहा क्या लड़ रहे हो यार तुम लोग, हक, बैल बिल्ली जैसे लड़ रहे हो। सोचो दो बिल्लियाँ लड़ती हैं तो प्रॉफिट किसको होता है बेटा, बंदर को, अकॉर्डिंग टू कहानी जिसको हम लोग बचपन में पढ़ी हैं, ठीक है। चलो तो यहाँ पे क्वांटम क्या बन गए, बंदर, और उन्होंने दो बिल्लियाँ यानी एक न्यूटन और एक हाइजन, दोनों लड़ रहे थे आपस में। उन्होंने कहा कि भाई बेवकूफ़ हो, ऐसा नहीं होता है, कैसे होता है? तो उन्होंने कहा कि भाई देख न्यूटन, तुम बिल्कुल सही कह रहा है, लेके कोना में अतरा में ले गए कोना में कोच्चा में, और कहा कि देख बेटा तुम सही कह रहा है न्यूटन, you are बिल्कुल करेक्ट, लाइट का particle nature ही होता है, और फलाना झूठ बोल रहा है हाइजन, ठीक। उसको घर भेज दिए, किसको, न्यूटन को, समझा बुझा के, ठीक। इधर गए हाइजन के पास, कोने में ले गए अतरा में, कहे अरे यार न्यूटन तो एकदम गलत बोल रहा है, तुम बिल्कुल सही है, एकदम you are correct, हम तुम्हारा ही पक्ष लेगा। तो ठीक है, इसको भेज दिया घर। और अब आ गए सेंटर में जहाँ पे साइंटिस्ट बैठे हुए थे, और उन्होंने कहा, क्या कहा, उन्होंने कहा देखो भाई लोग, लाइट के दो ही नेचर होते हैं। क्या होते हैं, लाइट के दो ही नेचर होते हैं, wave nature भी होता है और particle nature भी होता है। दोनों को उन्होंने क्या कर दिया, कंबाइन कर दिया और कहा quantum nature of light. नया नेम बना दिया बेटा, quantum nature of light. तो इसी को बोलते हैं बेटा dual nature of light. और उस समय के बाद से ही इसको पढ़ते हैं हम लोग dual nature of light. In light के दो ही नेचर होते हैं, एक particle nature भी होता है और एक wave nature भी होता है, ठीक है। तो इस पे भी क्वांटम ने थोड़ी सी मेहनत ज़्यादा करी और कुछ नियम कानून इन्होंने भी निकाले, लेकिन भाई बंदे ने तो भाई बहुत अच्छा खासा क्रेडिट ले लिया, एकदम बहुत बहुत मेहनत किया, क्रेडिट ले लिया और भाई प्रॉफिट इनको सबसे ज़्यादा हो गया। तो ये था बेटा छोटी सी कहानी नेचर के ऊपर हमारी जुबानी, और आपने सुनी, कैसी लगी बताइए ज़रूर, ठीक है। चलिए अगर हम लोग आगे चर्चा करें बेटा, ठीक है, <clears throat> आगे चर्चा करें तो नेचर वाला पार्ट कंप्लीट हो गया और ये हमारा जो इंट्रोडक्टरी पार्ट था ये भी कंप्लीट हो गया। तो बचा हमारा तीसरा केस, ठीक है।
<clears throat> अब हम लोग इसके ऊपर चर्चा किया जाएगा। तो <clears throat> light में बेटा हमको, लाइट में हमको पढ़ना क्या है क्लास टेंथ में, तो रिफ्लेक्शन पढ़ना है बेटा, रिफ्रैक्शन पढ़ना है और eye and the colourful world पढ़ना है। तीन चैप्टर्स को पढ़ना है हमको, जिसमें हम सबसे पहले रिफ्लेक्शन के बारे में चर्चा करेंगे। और रिफ्लेक्शन के बारे में चर्चा करने से पहले हम लोग जानना चाहते हैं बेटा क्या, तो रिफ्लेक्शन जानने चर्चा करने से पहले हम जानेंगे मिरर्स के बारे में। क्यों? क्योंकि इस रिफ्लेक्शन के अंदर सबसे ज़्यादा प्रयोग जिसका हो रहा है वो है मिरर। <clears throat> क्योंकि बिना मिरर का हम उपयोग से ये रिफ्लेक्शन का नियम नहीं पता कर सकते हैं। तो ये जानेंगे मिरर कितने टाइप्स के होते हैं बेटा। तो मिरर होते हैं हमारे दो ही टाइप्स के। कौन कौन से? एक होता है बेटा plane mirror और एक होता है आपका स्फेरिकल मिरर। क्या होता है बेटा? स्फेरिकल मिरर, plane mirror और स्फेरिकल मिरर। plane mirror आप जानते हो, जिसमें लोग सुबह शाम अपना चांद सा रोशन चेहरा हम लोग देखते हैं, निहारते हैं, ठीक है। और भी और भी आप ली लोग के डिपार्टमेंट में एक और डिपार्टमेंट है जो सुबह शाम तक देखती रहती थी चुकी निकाल के कि हमारा कहीं मेकअप तो नहीं खराब हो गया, वो भी डिपार्टमेंट के लिए बहुत ही आवश्यक है बेटा plane mirror, ठीक है। उसके बाद बात करेंगे हम लोग स्फेरिकल मिरर की। तो स्फेरिकल मिरर में बेटा दो पार्ट में क्लासिफाइड है, एक है आपका कनकेव और एक है आपका कन्वेक्स, दो पार्ट में क्लासिफाइड बेटा। तो ये था हमारे मिरर्स के टाइप्स। अब मिरर्स के टाइप्स के बारे में बहुत डिटेल स्टडी करने के लिए हम लोग जब बात करेंगे तो चला जाएगा डिटेल स्टडी। अभी हम प्लेन के बारे में चर्चा करेंगे। plane mirror कैसा होता है? तो बेटा plane mirror बिल्कुल प्लेन होता है, ऐसे सपाट होता है बिल्कुल। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इसमें क्वेश्चन बनता है, what is the focus of plane mirror, यानी plane mirror का फोकस क्या होता है। तो भले ही आपको थोड़ी सी समझने में थोड़ी तकलीफ हो, मैं समझ सकता हूँ, क्योंकि अभी मैंने डायरेक्ट ये चीज़ निकाल दी है आपके सामने। अगर आप लोग नए हो तो बेटा, अगर आपने क्लास में पढ़ रखा है तो फोकस के बारे में आइडिया होगा आपको, ठीक है। तो अगर फोकस क्या है, तो plane mirror का फोकस क्या होता है बेटा? plane mirror का फोकस जो होता है वो होता है इनफाइनाइट। ये ये याद कर लेना बेटा, ठीक है। क्या पता एमसीक्यू में आ जाए, ठीक है। बहुत अच्छा खासा क्वेश्चन बनता है, what is the focus of plane mirror. और अगर आ गया तो एकदम अखियां मूंद के टिक मार दो अनंत, और अनंत से आपका नंबर एकदम बढ़ जाएगा, ठीक है, गर्दा बढ़ेगा। चलिए, तो plane mirror की और चर्चा करते हैं हम लोग। तो plane mirror बिल्कुल स्ट्रेट होता है और इसके पीछे वाले साइड में हम लोग पॉलिशिंग करते हैं, उसके जिधर भी हमको देखना होता है उसके पीछे वाले साइड क्या करते हैं बेटा, पॉलिश करते हैं। और इसका जो फोकस होता है वो इनफाइनाइट होता है, ओके। और इसके ऊपर यहाँ पे, यहाँ पे ये ऑब्जेक्ट होता है ना, ये ऑब्जेक्ट होता है, यहाँ पे मान लीजिए ये ऑब्जेक्ट है, तो जितना दूरी यहाँ से यहाँ तक का ऑब्जेक्ट है ना, उतना ही दूरी ये अंदर बनता है उसका इमेज, ठीक है बेटा। क्या बनता है उसका इमेज भी उतने दूर पे बनता है, मतलब जितना इधर है उतना ही इधर है, ओके। नेक्स्ट है, मान लो हाइट ऑब्जेक्ट ऐसे खड़ा है तो इमेज भी एकदम खड़ा होता है। ऑब्जेक्ट की हाइट अगर 10 मीटर है तो इमेज की भी हाइट 10 मीटर ही होती है, यानी हाइट में कोई परिवर्तन नहीं होता बेटा, ठीक है।
तो ये थी छोटी मोटी कुछ बातें plane mirror के बारे में, जिसके ऊपर हम लोग आगे और भी बहुत डिटेल में डिस्कशन करेंगे इसके ऊपर। वैसे plane mirror बहुत कॉमन है, आप लोगों ने देखा होगा, डेली देखते हैं आप लोग, ठीक है। तो बहुत सारी बातें तो आपको उसके बारे में जानकारी हो ही गई होगी, तो ज़्यादा कोई टेंशन की बात नहीं है बेटा, ठीक है। अभी हम लोग चर्चा करें हम्म, तो बेटा चर्चा करेंगे हम लोग लॉज के बारे में, ठीक है। लॉज के बारे में नहीं, लॉज से पहले बेटा रिफ्लेक्शन चर्चा करते हैं। रिफ्लेक्शन क्या होता है, रिफ्लेक्शन जरूरी है, ठीक है। तो मान चलो बेटा आपके पास एक मिरर है, plane mirror है, और यहाँ से लाइट आई, टकराई और फिर इसी डायरेक्शन चल जाएगी। तो ये जो plane mirror से लाइट टकराई है ना, टकरा के गई है, इसी को कहते हैं रिफ्लेक्शन। रिफ्लेक्शन का मतलब क्या होता है कि जब कोई ऑब्जेक्ट, जब कोई लाइट बीम आके किसी plane mirror से टकराए और टकरा के फिर लौट के कहीं जाए, कहीं और डायरेक्शन में, और वहाँ पे जाके इमेज बनाए, ठीक है, तो उसे कहते हैं बेटा हम लोग क्या, reflection of light through plane mirror. तो इसी को रिफ्लेक्शन कहते हैं। रिफ्लेक्शन कहीं से भी हो सकता है, ठीक है, हर जगह से रिफ्लेक्शन होता है, रिफ्लेक्शन की कोई कमी नहीं है, कभी भी कहीं से भी रिफ्लेक्शन हो सकता है, क्योंकि बिना रिफ्लेक्शन के हम देख नहीं सकते, क्योंकि हमने अभी बेटा इसके इंट्रोडक्टरी पार्ट में चर्चा करी है भाई रिफ्लेक्शन होना आवश्यक है अगर हमको किसी भी ऑब्जेक्ट को देखना है तो। ओके, चलो नेक्स्ट बेटा रिफ्लेक्शन के बाद <clears throat> लॉज हो गया। अब लॉज में गौर करो, और सॉरी रिफ्लेक्शन में गौर करो, तो ये लाइट जो आ रही है इसको बोलते हैं बेटा इंसिडेंट रे। क्या बोलते हैं इसको? Incident ray. क्यों इंसिडेंट बोलते हैं? क्योंकि यही लाइट आके मिरर पे क्या कर रही है, टकरा रही है, जिसको इंसिडेंट रे बोलते हैं, ठीक है। और जिस पॉइंट पे आके टकराती है बेटा उसको बोलते हैं हम लोग पॉइंट ऑफ इंसिडेंस। क्या बोलते हैं इसको? पॉइंट ऑफ इंसिडेंस बोलते हैं, ठीक है। और बेटा ये निकल गई ऐसे, टकराने के बाद निकल गई, तो इसको बोलते हैं बेटा रिफ्लेक्टेड रे। क्या बोलते हैं इसको? रिफ्लेक्टेड रे। और फिर उसी जिस पॉइंट से वो निकल के गई बेटा उसको बोलते हैं point of reflection, point of reflection बोलते हैं, ठीक है। और उसके बाद बेटा ये हो गया, उसके बाद यहाँ पे हम लोग ऐसे ऐसे एक तो नॉर्मल लाइन ड्रॉ कर देते हैं, बिल्कुल नॉर्मल। नॉर्मल का मतलब समझते हैं ना, नाइन्टी डिग्री सरफेस से बिल्कुल नाइन्टी डिग्री को हम लोग बेटा बेटा नॉर्मल कहते हैं, ठीक है। तो इसको कहते हैं नॉर्मल, तो ये कहते हैं नॉर्मल, ठीक है। चलिए, तो अब ये सीन क्या है, तो रिफ्लेक्शन होता है कि जब इंसिडेंट रे आके किसी प्लेस, किसी मिरर्स पे टकराती है, plane mirror पे, तो टकराने के बाद क्या होता है, रिफ्लेक्शन होता है। तो जो रे टकराती है उसको बोलते हैं इंसिडेंट रे, जो टकराने के बाद निकली है बाउंसिंग बैक की है बाहर तो उसको बोलते हैं रिफ्लेक्टेड रे। जिस पॉइंट पे टकराए उसको बोलते हैं पॉइंट ऑफ इंसिडेंस, और जिस पॉइंट से टकरा के निकली है उसको बोलते हैं पॉइंट ऑफ रिफ्लेक्शन। ठीक है बेटा। और यहाँ से एक सेंटर से जाता है नॉर्मल, नॉर्मल मतलब नॉर्मल भी एक लाइन ही है जो सेंटर से, इमेजिनरी लाइन है जो सेंटर से जाती है। ठीक है, तो ये था बेटा आपका रिफ्लेक्शन। अब रिफ्लेक्शन पे चर्चा करें हम लोग तो एक ऐसा मेटल है ना जो सबसे बेस्ट रिफ्लेक्टर है, तो इस पे भी आपको क्वेश्चन बन सकता है कि which metal is a best reflector, तो बोलेंगे सिल्वर। ठीक है, याद कर लो बेटा। ठीक है, एमसीक्यू में ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि which metal is the best reflector of light, तो आप क्या बोलेंगे, आप बोलेंगे कि sir silver is the best reflector of light. दिमाग में नोट कर लो एकदम गारंटी, सिल्वर। ठीक है, कमी जो, जो सबसे महंगे मिरर होते हैं ना बेटा, महंगे मिरर मतलब जो मिरर शीशे जिसमें हम तो अपना चेहरा देखते हैं, उनमें के जो महंगे वाले मिरर होते हैं, बहुत कॉस्टली जो मिरर होते हैं, उनके पीछे सिल्वर की कोटिंग की जाती है, यानी सिल्वर लगाया जाता है, क्योंकि सिल्वर में रिफ्लेक्शन बहुत ही बेस्ट होता है। और ये वाले नॉर्मल वाले जो मिरर होते हैं, जो सस्ते दस रुपये बीस रुपये वाले आते हैं, उसके अंदर बेटा सिल्वर का प्रयोग नहीं करते हैं, उसमें हम लोग डाइक्रोमेट और जिंक क्रोमाइट का प्रयोग करते हैं, कुछ इसी, इसी का अलॉय का प्रयोग करते हैं, जिससे मतलब सस्ता भी पड़े और लोग उसका उपयोग भी कर सकें। ठीक है, तो ये था बेटा हमारा रिफ्लेक्शन मिरर पे, यानी कि plane mirror पे हमारा रिफ्लेक्शन कैसा होता है ये हमने देख लिया। उसके बाद बेटा हम लोग जानेंगे लॉज, यानी कुछ नियम्स हैं उसको भी जान लेते हैं। होता यूँ है, <clears throat> पहला नियम कहता है, पहला नियम बेटा एंगल आई की वैल्यू एंगल आर के बराबर है। तो सबसे पहली बात कि एंगल आई और एंगल आर है क्या, है क्या? तो जिस एंगल से ये लाइट जाके टकराई है मिरर पे उसको बोलते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंट, और जिस एंगल से वो टकरा के बाहर निकली है उसको बोलते हैं बेटा एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। तो इसको बोलेंगे हम लोग एंगल ऑफ इंसिडेंट और इसको बोलेंगे बेटा एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। तो ये कैसे आ गया, angle of incidence angle of reflection, पहला हो गया। दूसरा नियम कहता है कि इंसिडेंट रे, रिफ्लेक्टेड रे और नॉर्मल, यानी इंसिडेंट रे, रिफ्लेक्टेड रे और नॉर्मल, रिफ्लेक्टेड रे और नॉर्मल, तीनों के तीनों का जो पॉइंट होता है वो कहाँ पे होता है, प्लेन पे होता है, यानी कि इस मिरर के प्लेन पे, यानी all lie on the same point. सब के सब बेटा एक ही पॉइंट पे क्या करते हैं, लाई करते हैं। कौन से पॉइंट पे, तो इस पॉइंट पे इंसिडेंट वाले, रिफ्लेक्टेड वाले और नॉर्मल वाले तीनों के तीनों एक ही पॉइंट पे लाई करते हैं। तो ये थे बेटे नियम, angle I is equal to angle R और all lie on the same point. तो ये बेटा गौर करना, जिस एंगल से जाता है उस एंगल से बाहर निकलता है उसको बोलते हैं angle of incidence, angle of reflection, और ये दोनों हमेशा इक्वल होते हैं बेटा, हमेशा गौर करना, ये दोनों क्या होते हैं, हमेशा इक्वल ही होते हैं।
ठीक है। तो क्योंकि रे ऑफ लाइट है तो इनका एंगल ऑफ इंसिडेंट और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन हमेशा क्या होगा, इक्वल होगा। और अगर इक्वल हो जाए तो ये लॉज ऑफ plane mirror को, plane mirror के नियम को क्या करते हैं बेटा, फॉलो करते हैं, ठीक है। तो ये था बेटा दो नियम जो हमारे reflection of light for a plane mirror था, ठीक है। अब हम लोग चर्चा करेंगे बेटा कि टाइप्स की चर्चा करेंगे। टाइप्स क्या है, तो <clears throat> अगर हम लोग बात करें बेटा टाइप्स की, टाइप्स की चर्चा करते हैं बेटा, ठीक है, कि कितने टाइप्स के होते हैं, कौन, रिफ्लेक्शन कितने टाइप्स के होते हैं रिफ्लेक्शन, ठीक है बेटा। तो रिफ्लेक्शन होते हैं दो ही टाइप्स के, कौन कौन से, एक होता है बेटा आपका रेगुलर और एक होता है बेटा डिफ्यूज्ड। रेगुलर डिफ्यूज में क्या अंतर है बेटा, तो रेगुलर रिफ्लेक्शन हमेशा मिरर से होता है, ठीक है, plane mirror से, यानी वो चीज़ जो बिल्कुल प्लेन हो, स्मूथ हो, एकदम चिकनी हो और उसमें आपका चेहरा भी बनता हो, यानी कि आप अपना चेहरा देखो तो चेहरा दिखे बने, उसको बोलते हैं बेटा, उस तरह के रिफ्लेक्शन क्या बोलते हैं, रेगुलर रिफ्लेक्शन बोलते हैं, ठीक है। जैसे आप पानी में चेहरा देख सकते हो, शीशे में चेहरा देख सकते हो, जो नया नया स्टील का बर्तन खरीदला है उसमें चेहरा देख सकते हो, तो ये सब जगह पे बेटा रेगुलर रिफ्लेक्शन होता है, ठीक। अब डिफ्यूज कहाँ पे होगा, तो डिफ्यूज होगा कि ईटा, पत्थर, मेज, टेबल, कुर्सी, हेडलाइट, ये सब चीज़ें जो कि नॉन लिविंग थिंग में, बाकी सब नॉन लिविंग थिंग है, मतलब ऐसे जिनमें से लाइट नहीं निकलती है, मतलब जो मिरर की तरह नहीं दिखते हैं, फिर भी उनके ऊपर से रिफ्लेक्शन होता है, बशर्ते इनका रिफ्लेक्शन रेगुलर नहीं क्या होता है बेटा, डिफ्यूज होता है, ठीक है। तो इनका मतलब जानना बहुत आवश्यक है। मतलब जानते हैं, रेगुलर रिफ्लेक्शन बेटा ऐसे होता है, ऐसे ऐसे ऐसे, ये रेगुलर रिफ्लेक्शन बेटा। डिफ्यूज कैसे होता है, तो डिफ्यूज जो सरफेस होता है ना बेटा, उस पर मतलब होता है, ये, ये है आपका डिफ्यूज रिफ्लेक्शन। तो यानी सरफेस ही प्लेन नहीं है, और जब सरफेस ही प्लेन नहीं हो तो बेटा रिफ्लेक्शन कैसे हो सकता है सेम, ठीक है। तो ये हो गया बेटा डिफ्यूज वाला केस और ये बेटा आपका plane mirror का रेगुलर केस। तो ये दो टाइप्स के आपके रिफ्लेक्शन हो गए, एक है रेगुलर, एक है डिफ्यूज। ओके, नेक्स्ट चर्चा करते हैं बेटा हम लोग <clears throat> ऑब्जेक्ट और इमेज की। तो ऑब्जेक्ट और इमेज क्या है उस पर भी देख लेते हैं हम लोग। तो <clears throat> देखो बेटा, ये जो है ऑब्जेक्ट है, भाई डस्टर है ऑब्जेक्ट है, ये मार्कर है ऑब्जेक्ट है। तो ऑब्जेक्ट है तो क्या सीन है इसका, तो ऑब्जेक्ट क्या होते हैं, तो जो ऑब्जेक्ट वो होते हैं जिनके अंदर से लाइट निकलती है। अब आपको पता है कि लाइट निकलने के लिए ल्यूमिनस या होना चाहिए, ल्यूमिनस होना चाहिए लाइट निकलने, लेकिन जब हम इसके अंदर बात करते हैं, मिरर्स के अंदर और लाइट्स के अंदर बात करते हैं, तो हम मानते हैं ना कि अगर कोई कहीं से टकरा के भी लाइट निकल रही है तो हम उसको मानते हैं कि भाई लाइट निकल रही है, ठीक है। तो उस केस में ऑब्जेक्ट क्या होता है कि object are those which emits light, ठीक है। ऑब्जेक्ट कौन होते हैं, तो जो ऑब्जेक्ट वो होते हैं जो अपने अंदर से लाइट क्या करते हैं, लाइट एमिट करते हैं या फिर रिफ्लेक्ट करते हैं बेटा, ठीक है। ऑब्जेक्ट ऐसे सब्सटेंस होते हैं, ऐसे मटेरियल होते हैं जो क्या करते हैं, अपने अंदर से लाइट एमिट करते हैं या लाइट रिफ्लेक्ट करते हैं, उनको हम ऑब्जेक्ट कहते हैं, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं बेटा इमेज की। इमेज क्या होता है, तो इमेज वो होता है जो, जो अपने अंदर से लाइट एमिट नहीं करते हैं, ठीक है बेटा। इमेज क्या होता है, तो <clears throat> इमेज वो होता है जो अपने अंदर से लाइट एमिट नहीं करते हैं, वो सिंपल होते हैं। मतलब कि हम इमेज क्या होता है, तो मतलब those, those materials, those substance, those matters which does not emit their own light, यानी वो अपने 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 अंदर से लाइट एमिट नहीं करते हैं। मतलब एक लाइट कौन एमिट करेगा, तो लाइट केवल बेटा ऑब्जेक्ट एमिट करते हैं। तो जो भी ऑब्जेक्ट होते हैं ना, वो अपने अंदर से लाइट निकालेंगे या फिर लाइट रिफ्लेक्शन कराएंगे। कभी भी इमेज में से रिफ्लेक्शन नहीं होगा, ठीक है बेटा। इमेज में से कुछ नहीं निकलता है, इमेज का लाइट नहीं निकलता कभी भी, ठीक है। किसे लाइट निकलता है, लाइट हमेशा ऑब्जेक्ट का निकलता है, इमेज का कभी लाइट नहीं निकलता है। तो इमेज को क्या बोलेंगे, तो image are those which does not have its, does not emit light, यानी अपने अंदर से बेटा वो लाइट नहीं निकालते हैं, तो उनको क्या बोलते हैं हम लोग, उनको बोलते हैं हम लोग इमेज। हम्म, और <clears throat> इसमें एक और बातें हम लोग कह सकते हैं बेटा इमेज वाले में, कि जब भी, जब भी ये प्लेन में, जैसे मान चलो हमने यहाँ पे बेटा ऑब्जेक्ट रख दिया यहाँ पे, तो ऑब्जेक्ट में से जब लाइट निकल के plane mirror पर टकराएगी या किसी मिरर पर टकराएगी ना, तो टकराने के बाद वो मीट करते हैं एक दूसरे पे, ऐसे ऐसे मीट करेंगे या फिर ऐसे मीट करेंगे। तो जो मीटिंग होती है, मीटिंग से एक, एक, एक रिफ्लेक्शन प्रोड्यूस होता है, उसी रिफ्लेक्शन को क्या कहते हैं बेटा हम लोग, इमेज कहते हैं। तो हम एक और इसमें बातें कह सकते हैं कि image is the reflection of object. आप ये भी एक डेफिनेशन अच्छा बना सकते हो कि image are the reflection of the object, एक ये हो गया। और ऑब्जेक्ट क्या है, object are those material, those substance which have, which emit their light और रिफ्लेक्ट their light, यानी कि या तो अपने अंदर से रोशनी निकालते हैं या तो वो किसी और के रोशनी को अपने बॉडी से क्या करते हैं, रिफ्लेक्ट करवाते हैं, तो उनको हम ऑब्जेक्ट कहते हैं, ठीक है। तो ये बातें थी बेटा दो, एक ऑब्जेक्ट एक इमेज।
क्लियर हुई? नेक्स्ट चर्चा करेंगे बेटा हम लोग इमेज के बारे में। तो इमेज दो ही तरह के होते हैं, कौन कौन से? तो एक होता है रियल और एक होता है आपका वर्चुअल। तो रियल इमेज क्या होते हैं और वर्चुअल इमेज क्या होते हैं बेटा? तो रियल इमेज वो होते हैं जिनको बनाने के लिए हमको स्क्रीन चाहिए। क्या चाहिए? स्क्रीन। यानी बिना स्क्रीन के हम इन्हें देख नहीं सकते, बिना स्क्रीन के हमको हम इनको देख ही नहीं सकते। ये सामने ही बने रहेंगे लेकिन हम इन्हें देख नहीं सकते। क्यों? क्योंकि स्क्रीन चाहिए इनके बनने के लिए। एग्जाम्पल के तौर पे प्रोजेक्टर आपने देखा है, प्रोजेक्टर के लिए स्क्रीन चाहिए। क्या आप बिना स्क्रीन के प्रोजेक्टर से प्रोजेक्टर कर प्रोजेक्टर कर चला सकते हैं? आप उसे मूवी देख सकते हैं या वीडियो देख सकते हैं? नहीं देख सकते, ठीक है बेटा। वैसे ही सेम सिनेमा हॉल का जो, वही सिनेमा हॉल में भी प्रोजेक्टर होता है, तो सिनेमा हॉल के अंदर स्क्रीन लगी होती है, बड़ी सी पर्दा लगा होता है, और उसी पर्दे पे प्रोजेक्टर से प्रोजेक्ट करते रहते हैं, सब प्रोजेक्ट करते हैं, तो वहाँ से क्या होता है बेटा, हमें वो इमेज क्या होता है, दिखता है, ठीक है। तो ऐसे रियल इमेज वो इमेज होते हैं जिनको हम क्या करते हैं, केवल स्क्रीन पे देख सकते हैं, यानी they form only on the screen. तो ये हो गया। और वर्चुअल का मतलब जिसको स्क्रीन की आवश्यकता नहीं है, हम ऐसे भी उसे देख सकते हैं, उसको वर्चुअल इमेज कहते हैं बेटा, ठीक है। वर्चुअल मतलब इल्यूजन भी होता है, क्योंकि वो रियल इमेज नहीं होता बेटा। रियल मतलब असली, जो असली का इमेज बने, जिसे स्क्रीन चाहिए होता है बनने के लिए। और वर्चुअल का मतलब असली नहीं होता बेटा, वो आभासी होता है, वो इल्यूजन होता है, जो हमारे दिमाग का एक, एक समझ लो कह सकते हो कि <clears throat> एक बनावट होती है दिमाग की, जो वो सोच पाता है कि हाँ ये चीज़ है, मतलब बिना स्क्रीन के भी हम उसको क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो वो कॉन्सेप्ट आता है बेटा वर्चुअल वाले में। तो आपका रियल मतलब जिसको स्क्रीन देख सकते हैं, और वर्चुअल का मतलब जिसको हम ऐसे भी देख सकते हैं, तो इसको इल्यूजन भी कहते हैं बेटा, ठीक है, इल्यूजन भी कहते हैं। आपको एक और बात तो बता दूं बेटा, जो रियल होते हैं वो हमेशा इन्वर्टेड बनते हैं, ठीक है। क्या बनते हैं बेटा? इन्वर्टेड बनते हैं। रियल वाले जो इमेज होते हैं वो हमेशा इन्वर्टेड होते हैं, यानी उल्टा बनते हैं। रियल कहीं भी इमेज बनने का ना बेटा <clears throat> वो उल्टा ही बनता है, उसका काम ही है उल्टा बनना, उसकी प्रॉपर्टी होती है, उसके अंदर रग रग में पूरा लहर दौड़ रहा होता है उल्टा बनने का, ठीक है। तो वो रियल हमेशा, रियल के संग हमेशा क्या लगता है बेटा, इन्वर्टेड। इन्वर्टेड का मतलब होता है उल्टा, यानी कि ये अगर सीधा है तो ये कर दो तो उल्टा, तो ऐसे बनता है, ठीक है। और वर्चुअल हमेशा सीधा बनता है बेटा, यानी कि इरेक्ट बनता है हमेशा। दिमाग, ये बात हमेशा दिमाग में रखें बेटा, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अ, जो रियल होता है वो कैसा बनता है, स्क्रीन पे बनता है और इन्वर्टेड बनता है। और जो वर्चुअल होता है वो इल्यूजन होता है और इरेक्ट होता है, सीधा बनता है, बिल्कुल सीधा सीधा, मतलब एकदम आड़ा टेढ़ा कुछ नहीं, बिल्कुल एकदम जैसा ऑब्जेक्ट वैसा ही इमेज वर्चुअल केस में बनता है, कोई डिफरेंस नहीं होती बेटा, ठीक है। नेक्स्ट चर्चा करते हैं बेटा formation of image by plane mirror. इस पे देख लेते हैं कि plane mirror से कैसे इमेज का फॉर्मेशन होता है। तो formation of image by plane mirror बेटा देख लेते हैं इसको।
ये हो गया। और मान लो बेटा यहाँ पे आपका ऑब्जेक्ट रखा हो, ठीक है, तो मान चलो हम यहाँ से बेटा ऑब्जर्व कर रहे हैं, यहाँ से, तो यहाँ से बेटा हम ऑब्जर्व कर रहे हैं, ठीक है। तो ये क्या होगा बेटा, इस पे जाएगा ये और जाएगा ये, और इस पे जाएगा ये, जाएगा ये, और यहाँ से बेटा जितना है उतना ही, आ, हाँ उतना ही जाएगा बेटा, ठीक है। तो ये हो गया आपका इमेज बन गया। तो जितना बेटा ऑब्जेक्ट है उतना ही इमेज हमारा बन जाता है। इसके अंदर थोड़ा परिवर्तन होती है बेटा, ठीक है, इसके अंदर बहुत सीन होता है, आ, क्योंकि इस पर जो बनता है आपका ये ऐसे हम नहीं बना सकते, ठीक है, क्योंकि ये तो पैरेलल बन गया। हमने बनाना कैसा होता है बेटा, इसको ऐसा बनाना होता है, ठीक है, ऐसे ये और ये, ठीक है। और बेटा यहाँ पे आपको ऐसे और ऐसे बनाना होता है, और यहीं से बेटा ये बनता है, ठीक है। तो ये सेम ये है तरीका बेटा बनने का। तो यहाँ पे रिफ्लेक्शन हो रहा है ना, यहाँ पे दो जगह रिफ्लेक्शन, तो यहाँ पे एंगल आई होगा, ये एंगल आर होगा, एंगल आई होगा, ये एंगल आर होगा, दोनों हमेशा इक्वल होंगे बेटा, ठीक है। और ये ऑब्जेक्ट है ए बी, और ये इमेज है ए डैश बी डैश, और ये हमारा आई जो हम इसे देख रहे हैं। तो ये ऐसे बता बेटा बनता है plane mirror पे ये इमेज। इमेज बनने का तरीका यही होता है, हम हमेशा गौर करते हैं, क्योंकि ये इमेज देखो बेटा डॉट डॉट से दिखा रहा है ना, तो डॉट डॉट से बनने वाला इमेज होता है वर्चुअल हमेशा। और तो ये वर्चुअल इमेज कैसे बनता है बेटा, हमेशा डॉट डॉट से बनता है, ठीक है। और रियल कैसे बनता है, रियल जाता है एकदम डायरेक्ट जाके टकरा जाता है, आपस में कट कर देता है बेटा, ठीक है। ये क्या कर देता है, कट कर देता है, और जहाँ पे कट करता है वहीं पे आपका रियल इमेज बनता है। ओके, नेक्स्ट चर्चा करेंगे बेटा हम लोग lateral inversion की। <coughs> बेटा बस एक मिनट, यही बात करते हैं बेटा lateral inversion की। lateral inversion क्या होता है, तो lateral inversion देख लेते हैं हम लोग। हाँ, lateral inversion यहीं से देख लेते हैं बेटा, क्या जरूरत है इतना मेहनत करने की। आ, हम इसको आपको सामने बता देते हैं कि आप, आप अपने घर पे भी इसको ऑब्जर्व कर सकते हो, बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। आप मेरे के सामने जाना, खड़े हो जाना, और lateral inversion सोचना क्या होता है, तो मैं बताता हूँ अभी क्या होता है। जब आप खड़े हो जाओगे ना lateral inversion, तो lateral inversion देखोगे बेटा, ठीक है, आप वीडियो देखते हुए जा सकते हो मेरे सामने, वीडियो रख दो सामने से और मेरे सामने खड़े हो जाओ। मैं बोलता हूँ बेटा कि जब आप अपने अपने मेरे सामने खड़े होंगे बिल्कुल स्ट्रेट, सामने मिरर लगा हुआ है, तो अगर आप उसके अंदर अपना राइट हैंड उठाएंगे, मतलब आप अपना राइट हैंड उठाएंगे तो मिरर के अंदर कैसा दिखेगा, उसका लेफ्ट हैंड उठेगा। यानी कि हम राइट हैंड यहाँ से उठाएंगे बाहर से, तो मिरर के अंदर जो इमेज है हमारा बन रहा है उसका लेफ्ट हैंड उठेगा। और जब हम यहाँ से लेफ्ट हैंड उठाएंगे तो मिरर के अंदर कौन सा हैंड उठेगा बेटा, राइट हैंड उठेगा, और इसी को कहते हैं lateral inversion. तो यह ये एक ऐसा फिनोमेना है जिसमें लेफ्ट हैंड साइड वाला पार्ट राइट हैंड साइड दिखे और राइट हैंड साइड वाला पार्ट लेफ्ट हैंड साइड दिखे। इसी फिनोमेना को कहते हैं बेटा lateral inversion. आप इसको ऑब्जर्व कर सकते हो, बहुत ईजी है, कुछ है नहीं इसके अंदर, ठीक है। वही कह रहा हूँ, आप वीडियो देखते हुए भी वहाँ जा सकते हो मिरर के पास और आप ये चीज़ ऑब्जर्व कर सकते हो, बिल्कुल परफेक्ट, एकदम क्लीन। ये इसी इस तरह का प्रयोग बेटा करते हैं सब एम्बुलेंस वाले। कभी गौर करना, एम्बुलेंस पे जो एम्बुलेंस होता है ना वो साफ साफ नहीं समझ में आता कि क्या लिखा है, पर तुम फील कर पाते हो कि हाँ ये एम्बुलेंस लिखा है। क्यों? क्योंकि वो उस पर ना क्या कहते हैं लेटरल इन्वर्टेड करके बेटा लिखा होता है, ताकि जो बंदा आगे गाड़ी चला रहा है ना, पीछे से जब कोई एम्बुलेंस आए तो उसके जो हेडलाइट जो साइड के साइड व्यू मिरर हैं या फिर मेन मेन हेड मिरर है, वहाँ पे एकदम साफ साफ दिखे कि भाई पीछे से क्या आ रही है, एम्बुलेंस आ रही है। तो इसलिए पहले से ही लेटरली इन्वर्टेड फॉर्म में लिखा जाता है, ठीक है। आप देख सकते हो उसके अंदर, आप कभी भी एम्बुलेंस देखना, कभी गौर करना, हम आपको शॉर्ट्स में दिखा देंगे इस चीज़ को, ठीक है। तो वो चीज़ आप उसके अंदर ऑब्जर्व कर सकते हैं, ओके। तो ये था बेटा आपका lateral inversion. और आखिरी आपका टॉपिक है बेटा आज का, वो है यूज़ ऑफ मिरर। तो मिरर का यूज़ क्या होता है? तो मिरर का यूज़ है बेटा कि आ, कई जगह यूज है, मतलब कि बहुत जगह, मतलब हम बता नहीं सकते बेटा, नहीं हम बहुत जगह बताएंगे, ठीक है। कहने का मतलब ये है। तो यूज़ ऑफ मिरर पहला है जब हम अपना चांद सा रोशन चेहरा देखते हैं, ठीक है। और मैंने कहा था एक और डिपार्टमेंट जो कुछ वो भी अपना चेहरा ही देखते हैं, उनको सुबह शाम तक देखना होता है। आ, हम तो सुबह सात दोपहर शाम देखते होंगे या, या फिर एक भी एक ही बार भी देखते होंगे तो फिर देखते ही ना हो, ठीक है, क्या ज़रूरत है देखने की। तो एक एक सीन हो गया। दूसरा सलून में लगता है बेटा, सलून के जब जाओगे ना तो पीछे आगे चारों तरफ शीशे लगे होते हैं, plane mirror लगे होते हैं। उसके बाद आप गौर करो बेटा तो और कहाँ लगे होते हैं plane mirror, तो plane mirror का प्रयोग से हम बनाते हैं पेरिस्कोप्स। पेरिस्कोप्स जानते हैं ना क्या होता है बेटा? पेरिस्कोप एक डिवाइस होता है, मेरे पास था पेरिस्कोप लेकिन अभी है नहीं बेटा, ठीक है, दिखा दूंगा मैं शॉर्ट्स में। पेरिस्कोप बनाते हैं हम, उसमें पेरिस्कोप में दो मिरर का प्रयोग करते हैं। पेरिस्कोप का काम होता है कि हम अपने एक्चुअल हाइट से ऊपर वाली चीज़ें भी क्या कर पाते हैं, देख पाते हैं। तो उसका प्रयोग आर्मी वाले प्रयोग करते हैं बंकर्स में, और सबमरीन प्रयोग करते हैं। उसके बाद बेटा कैलिडोस्कोप। कैलिडोस्कोप क्या होता है, जिसमें उसमें भी plane mirror का प्रयोग होता है, तीन plane mirror का प्रयोग होता है उसके अंदर, ट्रेंगुलर साइज में होता है, और उसके अंदर plane mirror डाल के और उसकी जो क्वालिटी होती है कैलिडोस्कोप की, उसका क्या होता है बेटा कि जब मल्टीपल कलर पैटर्न बनाता है वो भी plane mirror की मदद से। तो ये थे सारे बेटा लगभग बहुत सारे एग्जाम्पल, इसके अलावा बहुत सारे हैं, ठीक है। आप अपने से दो चार सजेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। हम देखेंगे कमेंट में सजेस्ट करते हुए कि आपने भी एक एक एग्जाम्पल दे रखे हैं, ठीक है। तो बेटा ये हो गया आज का जो हमारा इंट्रोडक्टरी पार्ट था लाइट के रिफ्लेक्शन का, हो गया कंप्लीट। अब हम लोग बेटा जब भी आगे आएंगे, हम लोग नेक्स्ट वीडियो में आएंगे तो आपसे चर्चा करेंगे क्या, हम लोग चर्चा करेंगे कि अभी हमने पढ़ा था ना बेटा मिरर्स के टाइप्स कौन कौन से, plane mirror और स्फेरिकल मिरर। तो अब हम लोग आएंगे बेटा तो बात करेंगे नेक्स्ट टॉपिक में स्फेरिकल मिरर, ठीक है। तो चलते हैं बेटा, जय हिंद।